हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब आशा करता हूँ कि आप लोग एकदम अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कोई भी सदास से बनने के लिए नियून्तम आयू कितनी होनी चाहिए वीडियो बहुत ही महत्पूर्ण होने वाला है आप लोग इस वीडियो को बिना इसकिप के सुरुसान तक जरूर देखें तो चले दोस्तों जाय देना कि ये वीडियो को सुरु करते हैं आपका पहला सवाल है लोग सबा सदास से बनने के लिए नियून्तम आयू कितनी होनी चाहिए सही उत्तर हुजाएगा पच्चिस वर्स आपका दूसरा सवाल है राज्य सबा सदास से बनने के लिए नियून्तम आयू कितनी होनी चाहिए सही उत्तर हो जाएगा तीस वर्स आपका तीसरा सवाल है विधान सभा सदस्य बनने के लिए निउन्तम आयू कितनी होनी चाहिए सही उत्तर हो जाएगा पच्चीस वर्स आपका चौथा सवाल है विधान सवा परिशत बनने के लिए निउन्तम आयू कितनी होनी चाहिए एही उत्तर हो जाएगा तीस वर्स आपका पाच्वा सवाल है मुखिया बनने के लिए निउन्तम आयू कितनी होनी चाहिए एही उत्तर हो जाएगा एकिस वर्स आपका छटा सवाल है सरपंच बनने के लिए निउन्तम आयू कितनी होनी चाहिए क्यों उत्तर हो जाएगा 21 वर्स आपका साथवा सवाल है राश्ट पती बनने के लिए निउन्तम आयू कितनी होनी चाहिए क्यों उत्तर हो जाएगा 25 वर्स आपका आठवा सवाल है राज्यपाल बनने के लिए निवन्तम आयू कितनी होनी चाहिए सही उत्तर हो जाएगा पैंतिस वर्स आपका नौवा सवाल है उप राष्टपती बनने के लिए निवन्तम आयू कितनी होनी चाहिए सही उत्तर हो जाएगा पैंतिस वर्स आपका दस्वा सवाल है परधान मंतरी बनने के लिए निउन्तम आयू कितनी होनी चाहिए सही उत्तर हो जाएगा 25 वर्स आपका एक आरवा सवाल है मुख्या मंतरी बनने के लिए निउन्तम आयू कितनी होनी चाहिए सही उत्तर हो जाएगा 25 वर्स अगर आप सभी को मेरी ये वीडियो पसान आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी कर दे